हेलो बच्चों, तो कैसे हो आप लोग? स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं गॉड्स क्वेश्चन। तो गॉड्स क्वेश्चन के लेक्चर वन में यहाँ पे मैं जो भी क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ ये कई बार बोर्ड्स में आए हुए क्वेश्चन है। अगर आप class 10th में हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। मैंने यहाँ पे डिस्कस करना स्टार्ट किया real number को। Real number वाला चैप्टर है, लेक्चर वन है। इसमें आप देख रहे हैं कि जो भी क्वेश्चन मैं डिस्कस कर रहा हूँ वो बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, ठीक है। तो अगर मैं आपसे कहूँ कि सबसे पहले आपको एलसीएम और एचसीएफ निकालना आता है, अगर मैं आपसे कहूँ कि आपको एलसीएम और एचसीएफ निकालना आता है तो हम डिस्कशन कर, हमें आप लोग कहेंगे कि हाँ बिल्कुल सर, हमें एलसीएम और एचसीएफ निकालना आता है, ठीक है। एक और बेसिक सी मैं इस, अ, क्वेश्चन डिस्कस करने से पहले बता दूं कि आपको क्या पता है LCM into HCF is equals to जिन दो नंबर का आप एलसीएम और एचसीएफ निकाल रहे हो ये, ठीक है, आपको ये चीज आती है क्योंकि लास्ट टाइम है और मैं सिर्फ क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूं तो दो, मतलब जिस एक छोटा सा बच्चे सा पिद्दू सा चैप्टर है जिसमें हमारे पास कितनी सी चीजें आएंगी, हमें एलसीएम और एचसीएफ निकालना आना चाहिए, हमें उसका रिलेशन पता होना चाहिए, ठीक है, और हमें वो छोटे से बेसिक से root two, root three, root five, root seven, ठीक है, और या फिर मैं इसको लिख लूं one upon root two, one upon root three and one upon root five and one upon root seven. इनको प्रूफ करना आना चाहिए कि ये हमारे नंबर जो हैं वो rational number हैं या नहीं है, ठीक है। तो आप कह रहे होंगे हाँ सर फीलिंग तो आ रही है कि हाँ ये चीजें छोटी छोटी चीजें तो हमें आती हैं, ठीक है। अब हम यहीं से डिस्कशन करते हैं, हम अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं अगर आपसे कहूं कि पहला क्वेश्चन real number में जो सबसे ज्यादा बार आया हुआ है वो है seven plus two root five is a irrational number. हमें क्या प्रूफ करना है? Seven plus two root five is a irrational number. बहुत सारे तरीके हैं जिससे आप इसको प्रूफ कर सकते हो, ठीक है। मैं आपसे दो मेथड डिस्कस करूंगा जिससे आपको मैं ये प्रूफ करना सिखाऊंगा। दो मेथड, सबसे पहला मेथड कि या तो आप यहां पे क्या करो, seven plus seven plus two root five है, आप यहां पे ये पूरा कि root five is irrational number, root five is irrational number, irrational number ये प्रूफ करो, root five is irrational number ये प्रूफ करो, ठीक है। या फिर तो आप इसको ये एज इट इज कैसे लिख सकते हो, देखो सुनना, मैं आपसे कहूं कि इसको मैंने क्या मान लिया ए अपॉन बी, ठीक है, जहां पे ए और बी क्या है आपके इंटीजर है, ये भी इंटीजर है और ये भी आपका इंटीजर है, where a and b integer, और ए अपॉन बी आपका कैसा होगा, rational number होगा, ठीक है। अब हमसे ये प्रूफ करना है कि ये आपका इरेशनल है। अगर मैंने इसको ए ये माना तो मैं ये लिख सकता हूं टू अब root five is equal to a upon b minus seven, ठीक है। तो मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं two root five is equal to a minus seven b upon b, मतलब मैंने यहां पे एलसीएम ले लिया, ठीक है। मैं इसको लिख सकता हूं two root five a minus seven b upon b. क्या आपको ये बात समझ में आ रही है? जब मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं root five is equal to a minus seven b upon two b, ठीक है। अब मुझे ये पता चल रहा है कि यहीं से साइड से लिख दूं कि ये जो है, ठीक है, a and b, a and b are integer, a and b are integer. जब a and b are integer है तो ये आपका जो a minus seven seven b upon two b है, ये वाला जो पूरा पोर्शन है ये आपका कैसा होगा, ये आपका rational number होगा, ठीक है। ये आपका कैसा नंबर होगा, rational number होगा। बट, बट सुनना ध्यान से, बट मैं क्या कह रहा हूं कि root five, root five is irrational, ठीक है, irrational, root five is irrational, ठीक है। So, uh, it is contradict, it is, it is contradict, मतलब ये कॉन्ट्राडिक्शन है, मैं कह सकता हूं इट इज कॉन्ट्राडिक्शन। जब ये कॉन्ट्राडिक्शन है सो, सो हम कह सकते हैं कि seven plus two root five is a irrational number, ठीक है, seven, uh, plus two root five is a irrational number. हमारा ये पूरा rational number है, a and b are integer है, but root five is irrational है, ये हमारा कैसा irrational number है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि यार हमारा जो ये पूरा है seven plus two root five, ये कैसा नंबर है, ये irrational number है। क्या आपको ये बात समझ में आई? इसका एक और मेथड मैं आपको बताना चाहूंगा, यही क्वेश्चन ले लेते हैं, ठीक है, और हम इसी को दूसरे तरीके से समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। मैं पेज ऐड करता हूं, ठीक है। मुझे क्या करना है, मुझे यही तो प्रूफ करना है कि, अ, seven plus two root five is irrational number, ये rational number है। मैं लिख सकता हूं कि we know that, we know that, we know that root five is irrational number, root five is irrational number, root five हमारा कैसा नंबर है, irrational number, ठीक है। Root five is irrational number, so, uh, we know that कि root five is irrational number, हमें ये पॉइंट पता है कि root five is irrational number है, ठीक है। And next point, and product of, and product of, product of an irrational number and rational number is always irrational, is always irrational. मैं देखना, मैं थोड़ा सा बड़ा बड़ा लिख दिया, इज ऑलवेज irrational, ठीक है। तो two root five is irrational, two root five is, सिर्फ थ्योरी लिख रहा हूं मैं, टू रूट फाइव इज irrational. क्या पॉइंट समझ में आ रहा है जो लिख रहा हूं वो स्पेलिंग की जगह आप समझने पे फोकस करना। Two root five is irrational, मुझे ये पता लगा two root five is irrational. Next point मुझे क्या लिखना है, ठीक है, सम। अब मुझे टू रूट फाइव कैसा है, टू रूट फाइव मेरा कैसा हो गया, irrational number, ये मुझे पता लग गया। मैं कह रहा हूं sum of, sum of an irrational number and a rational number is always, is always irrational, rational. क्या मुझे बताओ पॉइंट क्लियर हुआ? So seven is a rational number plus two root five is a rational number, तो सेवन प्लस टू रूट फाइव कैसा नंबर हो गया आपका, seven plus Two root five is an irrational number. क्या पॉइंट क्लियर हुआ आपको? क्या बात समझ में आई? मैंने क्या लिखा आपको समझ में आ रहा है? क्वेश्चन नंबर वन क्लियर है? ठीक है, नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम डिस्कशन करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, root two, root three, root five, इससे आपका तीन मार्क्स का एक क्वेश्चन आना ही आना है। अगर कुछ क्वेश्चन इस तरीके का आता है, आ, समझना बात को, मैं कहूँ seven plus root three upon two, same, या तो थ्योरी में लिख दो सारी चीजें कि sum and sum of rational and irrational, या फिर बस एबीसी लेके उधर साइड एक रूट जैसा है और कॉन्ट्राडिक्शन लिख दो कि इट इज कॉन्ट्राडिक्ट। जब ये कॉन्ट्राडिक्ट है so it is an irrational number. तो बस स्टेटमेंट लिखना है, एक, एक क्वेश्चन को देख लेना है, बाकी सारे क्वेश्चन आपके अपने आप हो जाएंगे। अब देखो बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन है और एक अलग सा क्वेश्चन है जो आपका आना ही आता ही आता है दो नंबर में। मैं आपसे कह रहा हूं एक नंबर मेरे पास है थ्री वन एट, सुनना ध्यान से, एक नंबर है थ्री वन एट, दूसरा नंबर है seven thirty nine, leaving remainder three and four, leaving remainder three and four. अब सोचो कैसे करना है इस क्वेश्चन को, सोचो थोड़ा सा। The largest number which divides three one eight and seven thirty nine, ठीक है, लीविंग रिमाइंडर थ्री एंड फोर। तो सबसे पहले मैं नंबर देखूं कि थ्री वन एट एक नंबर है, ठीक है, ये क्या रिमाइंडर कितना लीव कर रहा है, आ, इसको मैंने अगर किसी से डिवाइड किया, एक्स से डिवाइड किया, तो ये तीन रिमाइंडर कर रहा है, तो मैंने तीन माइनस कर दिया, तो जो नंबर है वो कौन सा होगा, तीन सौ पंद्रह, ठीक है। फिर दूसरा नंबर मेरा क्या है, सेवन थर्टी नाइन, इसमें रिमाइंडर क्या है, चार, देन मैंने इसमें से चार सब्सट्रैक्ट कर दिया, मेरा नंबर हो गया सेवन थर्टी फाइव। अब मुझे क्या निकालना है, लार्जेस्ट नंबर निकालना है। तो लार्जेस्ट नंबर जो इनका एलसीएम होगा, इनका जो एलसीएम होगा उसको मैं कहूंगा वही आपका लार्जेस्ट नंबर होगा। क्या आपको बात समझ में आ रही है? मेरे पास क्या है तीन सौ पंद्रह, ठीक है, थ्री सेवेंटी फाइव, इसको मैंने किया थ्री से, थ्री वन जा एंड बीच में जीरो, थ्री फाइव जा, ठीक है, फिर से थ्री से थ्री थ्री जा नाइन और, अ, थ्री फाइव जा, ठीक है, फिर फाइव से सेवन टाइम्स एंड सेवन से वन टाइम। अब मैं इसको सेवन थर्टी फाइव को लिखता हूं, सेवन थर्टी फाइव को मैंने लिखा, तो सबसे पहले मैंने किससे, अ, किससे करता हूँ, थ्री से करता हूँ, ये देखो, अ, थ्री, थ्री से करता हूँ, थ्री से जाएगा ये टू टाइम्स, और ये कितने टाइम जाएगा, अ, थर्टीन हो गया, थ्री फोर जा, ठीक है, वन बचा और ये फाइव जा, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। फिर ये फाइव से ही जाएगा, ठीक है, फाइव से जाएगा, ये फोर टाइम जाएगा और ये नाइन टाइम जाएगा, ठीक है, फिर ये सेवन से जाएगा सेवन टाइम्स, फिर ये सेवन से जाएगा वन टाइम। अब देखो यार एलसीएम और एचसीएफ निकालने का सबसे बेस्ट तरीका, यहीं पे मैं आपको सिखाता हूं एलसीएम और एचसीएफ निकालने का सबसे बेस्ट तरीका। मैंने क्या लिख लिया, three one five, three one five को मैं क्या लिख सकता हूं, three three five and seven. मैंने थ्री वन फाइव को लिख लिया और मैंने सेवन थ्री फाइव को क्या लिख लिया, थ्री फाइव सेवन सेवन, ठीक है। मैंने थ्री वन फाइव को क्या लिख लिया, मैंने three seven three seven three five को, मैंने दोनों नंबर्स को देखना, एक ये है दूसरा ये, दोनों को कैसे लिखा, थ्री थ्री फाइव सेवन। अब इसमें हाईएस्ट कॉमन फैक्टर को आप अंडरलाइन करो। सबसे पहले आप देखोगे ये और आप देखोगे ये, ठीक है। तो मेरा जो एचसीएफ आएगा, एचसीएफ हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, वो कितना आएगा, थ्री फाइव सेवन। तो इसको अगर मैं देखूं तो ये वन जीरो फाइव आ रहा है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, यही आपका आंसर हो गया। क्या मुझे बताओ ये क्वेश्चन आपको समझ में आया? ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्या एल, अगर मैं आपसे कहता कि यार यहीं पे सुनना, पहली बात तो मेरा आंसर क्या होता है, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर होता है, और नंबर कैसे निकाले मैंने आप देख सकते हो। क्या बात आपको समझ में आ रही है? इतना पोर्शन आपका क्लियर है? ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट, इसी में मैं डिस्कशन करता हूं। नेक्स्ट पॉइंट, अगर मैं आपसे कहूं कि इसका एचसीएफ निकाल लिया, इसका एलसीएम निकालो, मैं आपसे कहता आ रहा हूं कि एलसीएम के साथ साथ में सिखाऊंगा, तो मेरे पास एक नंबर थ्री रह गया और एक नंबर सेवन रह गया। तो जो मेरे पास ये सब आया था उसमें मैंने थ्री और सेवन को और कर दिया, यानी कि ट्वेंटी वन से मैंने इसको और मल्टीप्लाई कर दिया। जब मैंने इसको ट्वेंटी वन से मल्टीप्लाई किया, ये कितना हो गया मेरा, दस से करूंगा एक हजार पचास, बीस और बीस से करूंगा तो कितना हो गया इक्कीस सौ, और एक से करूंगा यानी कि बाईस सौ पांच। तो ये मेरा कितना हो गया बाईस सौ पांच। देखना ध्यान से थोड़ा सा, ठीक है, बाईस सौ पांच। मुझसे कह रहा है कि जो बाईस सौ पांच है वो मेरा क्या है, इसको मैं अब क्या कह सकता हूं, ये मेरा जो बाईस सौ पांच है ये क्या है मेरा, ये मेरा एलसीएम है। तो क्या आपको एलसीएम और एचसीएफ निकालना भी समझ में आया? क्वेश्चन के साथ साथ मैं ऐसा पॉइंट डिस्कस करते चल रहा हूं कि आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाए। क्या बात समझ में आई? ओके, नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हम डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमसे, find the greatest number which is divided by, फिर से वही क्वेश्चन है, find the greatest number leaving remainder nine and seven. ठीक है, कलर चेंज कर लेता हूं मैं पहले, लास्ट वाले पॉइंट को हम समझेंगे। तो मैं आपसे कहूं कि मेरे पास एक नंबर है टू एट फाइव, टू एट फाइव, ठीक है, और दूसरा नंबर, अब मैं मुझसे क्या कह रहा है, रिमाइंडर क्या बच रहा है, रिमाइंडर बच रहा है नाइन। तो मैंने क्या किया, माइनस नाइन, तो माइनस नाइन करने पे कितना आएगा मेरे पास, यहां पे देखो कितना आएगा, मैंने माइनस नाइन किया, ये आएगा टू सेवेंटी सिक्स, और दूसरा नंबर कितना है ट्वेल्व फोर्टी नाइन। अब मेरा रिमाइंडर इसमें कितना बच रहा है, फिर से देखना, सेवन। देन मैंने सेवन माइनस किया, मेरे पास क्या नंबर आया ट्वेल्व फोर्टी टू। ठीक है, अब टू सेवेंटी सिक्स, टू सेवेंटी सिक्स मुझे बताओ क्या समझ में आ रहा है, मैं बता चुका हूं, टू वन जा टू, टू थ्री जा सिक्स एंड टू एट जा। फिर टू से किया मैंने, आ, टू सिक्स जा और ये वन बचा टू नाइन जा, ठीक है। फिर थ्री से किया थ्री टू जा थ्री थ्री जा, फिर ट्वेंटी थ्री से किया, ठीक है, ये वन हो गया। यही same twelve forty two, twelve forty two से किया, टू हो गया, और यहाँ पे मेरा सेवन बनना है, यानी कि हाँ ठीक है। ये कितने टाइम हो गया? सिक्स टाइम, और ये वन टाइम, और ये, और ये टू टाइम, और ये वन टाइम। क्या ये मेरा थ्री से कैंसिल हो रहा है? थ्री टू जा, और हाँ ठीक है, थ्री टू जा सेवन जा, टू हंड्रेड एंड सेवन, ठीक है। फिर से ये देखो थ्री से हो रहा है कैंसिल, थ्री सिक्स जा एटीन, थ्री नाइन जा, ठीक है। उसके बाद ये किससे हो रहा है? आ, आ, थ्री से, और थ्री से ये ट्वेंटी थ्री टाइम्स कैंसिल हो रहा है, और फिर ये किससे हो रहा है? ट्वेंटी थ्री से, देन इट इज वन। अब अगर आप देखो यहां पे तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कितना बनना है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर टू, टू के बाद मेरा कॉमन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या बनना है? थ्री एंड ट्वेंटी थ्री। तो मैं अगर आपसे कहूं कि इसका एचसीएफ निकालूं तो इसका एचसीएफ कितना होगा? टू थ्री इंटू ट्वेंटी थ्री। तो यहां पे मैं इसको लिख सकता हूं सिक्स इंटू ट्वेंटी थ्री। अब देखो यार यहां पे इसको थोड़ा सा मल्टीप्लाई करने के लिए भी आप आसान कर सकते हो। सबसे पहले इनको किया सिक्सटी नाइन इंटू टू, अब ये कितना हो गया वन फोर्टी, और टू माइनस कर दो वन थर्टी एट, तो वो लार्जेस्ट नंबर कितना हो गया आपका वन थर्टी एट, ठीक है। मैं ये पॉइंट आपसे डिस्कस कर चुका हूं। ये बात, ये वाले क्वेश्चन आपको समझ में, क्या बात, ये वाले क्वेश्चन आपको समझ में आए, ठीक है। मतलब यहां पे कोई ज्यादा क्वेश्चन नहीं है, जो कॉन्सेप्ट है वो मैं आपसे ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूं। एक क्वेश्चन अगर मैं अपने आप से बनाऊं, एक क्वेश्चन मैं अपने आप से बनाऊं तो सुनना थोड़ा सा, 276 और 1242, 276 एक क्वेश्चन में 276 एंड 12, पीछे देख लेते हैं क्या था, 1242, 1242। अगर मैं आपसे कहूं कि ये दो नंबर है ए और बी, समझना ये दो नंबर है आपके ए और बी, मैं आपसे कहूं कि 276 इन दोनों नंबर का मल्टीप्लीकेशन 1242। अब आप देखना पीछे देखना इनका एचसीएफ कितना आया था 138, कितना आया था एचसीएफ इसका 138, एचसीएफ आया था 138। अब मैं एचसीएफ की जगह पे लिख देता हूं 138 इंटू, अगर मैं इसके एलसीएम की बात करता हूं, मैं इसके एलसीएम की बात करता हूं तो मेरे पास एक नंबर टू और दूसरा नंबर थ्री बचा हुआ है और एक और थ्री बचा हुआ है, यानी कि two three three, two three three. समझना मैं क्या कह रहा हूं, मेरे पास एचसीएफ यहां पे मैं दिखाता हूं आपको, एचसीएफ कितना आया था 138। तो मैं एलसीएम की बात करता हूं, एलसीएम कितना आएगा टू इंटू थ्री इंटू थ्री और इंटू वन थर्टी एट, ये मेरा एलसीएम आएगा।
क्लियर समझना बात को यहाँ पे। अब मैं अगर एलसीएम भी लिखूं तो मेरा कितना हो गया? Two into three into three into one thirty eight. यहां पे अगर आप देखोगे तो one thirty eight into two कितना हो गया? 276। तो इस वाले पूरे पोर्शन से ये वाला पूरा पोर्शन कैंसिल हो गया, ठीक है। अगर मैं आपसे कहूं कि ये थ्री से इसको मैंने कट किया तो ये कितना फोर टाइम जा रहा है, और ये वन टाइम और ये फोर टाइम, 414 रह गया, ठीक है। इससे मैंने इसको कट किया थ्री से तो ये कितने टाइम जाएगा? वन टाइम, फिर ये कितना इलेवन हो गया, थ्री टाइम, फिर ट्वेंटी फोर हो गया, एट टाइम। 138 से 138 कैंसिल, मेरा one is equal to one बचा। एल एच एस बराबर आर एच एस। क्या बात समझ में आई? ठीक है, यानी कि अगर मैं आपसे यहां पे एक क्वेश्चन कह देता कि ए और बी दो नंबर हैं, उसका मैं आपसे कह देता कि मुझे एलसीएम दे रखा है या उसका एचसीएफ दे रखा है, तो आप एलसीएम कैसे निकालते? क्या आप बताओ, बात समझ में आ रही है? तो एलसीएम एचसीएफ, क्या यहां तक आपके पॉइंट्स क्लियर हुए? और ये जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो इसी क्वेश्चन से रिलेटेड था कि आपको यहां पे ये दो नंबर से इनका आपको एचसीएफ दे रखा था और एलसीएम निकालना था, ठीक है। तो यहां पे हमने ये वाला क्वेश्चन भी, क्या आपको समझ में आया? क्या पॉइंट क्लियर हुई? यानी कि जो मैं पहले ही LCM into HCF is equal to A into B, ये वाला फॉर्मूला आपको क्लियर हुआ? क्या बात समझ में आई? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपसे डिस्कस किए जा रहे हैं, गॉड्स क्वेश्चन है आपके हर चैप्टर। और यहाँ पे मैंने लेक्चर वन में आपसे डिस्कस किए कुछ चार या पांच वैरायटीज के क्वेश्चन, उन्हीं में मैंने आपको समझाने की कोशिश की कि किस किस तरीके के क्वेश्चन आपके, और इससे ज्यादा बाहर कहीं नहीं आने वाला, इस वीडियो से ज्यादा बाहर कहीं नहीं आने वाला, इतना सफिशिएंट है, इतना काफी है आपके लिए। इस टाइप के ही क्वेश्चंस आएंगे और यही क्वेश्चंस इन्हीं तरीके, इसी में से आपको कोई ना कोई क्वेश्चन एज इट इज बस नंबर चेंज होता हुआ दिख जाएगा, या फिर जो मैंने निकाले इन्हीं में से, क्योंकि ये कई बार आए हुए क्वेश्चन। ठीक है, मिलते हैं हम लेक्चर टू में।